दोस्तों, पिछले 10 दिनों में निफ्टी के मैंने तीन स्ट्रेटेजी आपके साथ डिस्कस की है, जिसमें दो में जैकपॉट प्रॉफिट हुआ है 100 पॉइंट से ज़्यादा का और एक में कॉस्ट टू कॉस्ट हुआ है। तो अब अब जो व्यू आज हमने बनाया है, व्यू वाला जो वीडियो है मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, तो उसको ज़रूर देखिएगा कि क्या निफ्टी का व्यू बन रहा है। तो एक ट्रेंडिंग व्यू बन रहा है और उसके अकॉर्डिंग उस वीडियो में मैंने पूरा एक्सप्लेनेशन बताया कहाँ तक जाएगा, क्या क्या करेगा। अब हमारा जो ऊपर का जोन यहाँ पे बन रहा है 17,500 तक का, 600 तक का व्यू बन रहा है, तो वहाँ तक जा सकता है। वीडियो में एक्सप्लेनेशन समझिएगा कि कहाँ जाएगा, कैसे कैसे जाएगा। अब देखिए इसके बेसिस पे हम ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, एक तो डबल बॉटम बनाया है तो उसके बेसिस पे एक ट्रेंडिंग मार्केट ऊपर की तरफ हो सकता है, तो इसमें हम डबल कॉल यानी कि रेशियो स्प्रेड जो बनाते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं सिंपली कि मान लीजिए 17,100 चल रहा है तो 17,100 या फिर 17,050 का एक कॉल यानी कि 17,100 का अगर कॉल एक बाय करते हैं तो ये एक लोट हमने बाय किया। उसके बाद फिर ये स्ट्रेटेजी अभी नहीं बनाएंगे, अभी आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ कौन सी स्ट्रेटेजी सबसे अच्छी रहेगी वो चीज़ अभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन कौन सी स्ट्रेटेजी को नहीं बनाना चाहिए, क्यों नहीं बनाना चाहिए, उसको भी समझना ज़रूरी है। तो सिंपल रेशियो स्प्रेड में हम क्या करते हैं कि एट the money या फिर थोड़ा सा इन the money का कॉल को बाय करते हैं एक लोट, और इसके साथ में हम दो लोट ऊपर के सेल करते हैं, यानी कि 132 में हमने बाय किया है तो इसके अगेंस्ट में हम क्या करेंगे कि 132 से 42 वाला जो है कॉल, इसको हम दो लोट सेल कर देंगे तो हमें इस लगभग 80 पॉइंट का इसमें हमें प्रीमियम मिल जाएगा। तो इसको हम करते हैं सेल दो लोट, दो लोट अगर हम सेल करते हैं तो उसके बाद जो हमारा स्ट्रेटजी इसमें देखिए हमें क्या लगेगा, टोटल 2400 प्रीमियम हमें पे करना पड़ेगा। That means कि हमें इसमें 48 पॉइंट का टोटल हमें रिस्क होगा। और इसमें स्ट्रेटजी में ये चीज़ देखिए, इसमें टोटल रिस्क हमारा हो जाएगा, मार्केट कहीं भी नीचे चला जाए तो इसमें हमें 2400 का पूरा लॉस होगा, यानी कि 48 पॉइंट का। और ऊपर मार्केट जाना स्टार्ट करता है तो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा हमारा 7600 का, और ये होगा 7600 हमें 17,300 जी, क्योंकि हमने 300 का कॉल को सेल किया है तो 17,300 के आसपास में जैकपॉट प्रॉफिट मिलेगा इसमें। लेकिन इसमें देखिए 7,500 का प्रॉफिट हो रहा है हाईएस्ट, और लेकिन इसमें रिस्क को समझिए, रिस्क कहाँ से इसमें बढ़ जा रहा है, स्टार्ट हो जा रहा है। इसमें जैसे ही 500 के ऊपर निफ्टी जाने लगता है तो इसमें रिस्क हो जाएगा और 600 आसपास में भी रिस्क होगा, तो इसमें 500 का हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो थोड़ा सा ठीक ठाक स्ट्रेटेजी है, जो लगातार करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन 500 के ऊपर नहीं रखेंगे। इसके अलावा कोई दूसरा स्ट्रेटेजी भी हम डिस्कस करते हैं। देखिए अगर सिंपल अगर आपका व्यू क्लियर है ना, आपका व्यू क्लियर है कि मार्केट अब थोड़ा ट्रेंडिंग हो रहा है, तो ये जो कॉल सेल है ना इसको आप बढ़ा घटा भी सकते हैं। जैसे 42 वाला कॉल सेल करके नहीं, हम इसमें क्या करते हैं कि हम इसको थोड़ा सा और 350 वाला कॉल जो कि 28 में चल रहा है इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या हो रहा है।
तो अट्ठाईस वाला कॉल अगर हम सेल करते हैं तो इसमें टोटल प्रीमियम जो हमें पे करना पड़ता है वो सैंतीस सौ सत्तर रुपये का, यानी कि हमें इसमें पचहत्तर पॉइंट का लॉस हो सकता है मैक्सिमम। यहाँ पे देख लीजिए पे ऑफ ग्राफ में, हाँ मैक्सिमम लॉस कितना है सैंतीस सौ का, यानी कि पचहत्तर का, लेकिन इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा, वही होगा लगभग आठ हज़ार के आसपास में, आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार का। तो इसमें देखिए उतना बड़ा प्रॉफिट भी नहीं हो रहा और रिस्क क्या है इसमें, रिस्क वापस सत्रह हज़ार पाँच सौ छः सौ में आपका फिर से रिस्क यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। तो सिंपल है, सत्रह हज़ार पाँच सौ तक अगर जाएगा मार्केट तो ये सब जो स्ट्रेटेजी है इसमें प्रॉफिट होगा, लेकिन पाँच सौ के ऊपर जाएगा तो ये सब स्ट्रेटेजीज थोड़ा सा लॉसेस बढ़ाने लगेंगे। तो हम क्या करेंगे इसमें, सिंपल हम नेकेड कॉल को बाय करते हैं या फिर नेकेड फ्यूचर को बाय करते हैं और इसके साथ में हम पुट को हेज करते हैं, समझे आप। अगर हम सिंपल यहाँ पे देखें तो हम सिंपल स्ट्रेटेजी यहाँ पे क्या लगाते हैं कि हम सिंपल एक, एक तो हमने क्या कर लिया कि करंट जो एट द मनी कॉल है, यानी कि सत्रह हज़ार एक सौ का जो कॉल है एक सौ बत्तीस रुपये में, और सत्रह हज़ार दो सौ का कॉल है उन्यासी में, तो ये उन्यासी वाला कॉल को हम बाय कर सकते हैं कि स्टॉप लॉस के साथ चालीस पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस रख सकते हैं और पचास साठ पॉइंट का ही टारगेट रख सकते हैं। ये चीज़ एक कर सकते हैं। इसमें देखिए इसमें क्या होगा कि ये तो सिंपल है तो आपको मालूम है, तो इसमें अनलिमिटेड आपका प्रॉफिट और रिस्क जो भी होगा, रिस्क आपका इसमें कितना होगा, मैक्सिमम प्रीमियम कितना पे कर रहे हैं, उनचालीस सौ चार <clears throat> हाँ चार हज़ार का आसपास का प्रीमियम पे कर रहे हैं। और इसमें हमें टोटल कितना होगा, टोटल इसमें जैसे ही मार्केट पाँच सौ के आसपास में जाएगा तो दस पंद्रह हज़ार का भी प्रॉफिट हो सकता है। इसको हमको ट्रेल करना पड़ेगा। और ये देखिए जो लोग आराम से ट्रेड करना चाहते हैं वो रेशियो स्प्रेड बना ले, पाँच सौ का स्टॉप लॉस रखें, लेकिन अभी वो थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, इसलिए उसको मैं अवॉइड करने का बोल रहा हूँ। एक और स्ट्रेटेजी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ फ्यूचर बाय वाला। मान लीजिए कि यहाँ पे एक फ्यूचर बाय करते हैं, हमने क्या किया कि यहाँ पे हम फ्यूचर बाय करेंगे निफ्टी का, जो कि सत्ताईस अप्रैल का फ्यूचर को हम अगर बाय करते हैं यहाँ पे एक लोट, तो उसके बाद देखिए एक लोट फ्यूचर बाय करने के बाद इसमें हमें ज़्यादा ये लग रहा है, प्रीमियम लग रहा है, लेकिन इसमें देखिए अनलिमिटेड प्रॉफिट या लॉस होगा, लेकिन इसको हमको मैनेज करना होगा। जैसे कि फ्यूचर बाय किया तो साथ में हम क्या करेंगे कि एक पुट, ये पुट सत्रह हज़ार का पुट साठ में चल रहा है, इसको हम बाय कर लेंगे एक लोट, सेम लोट जितना हमने फ्यूचर बाय किया है उतना ही। तो अब इसमें क्या होगा कि अब इसमें देखिए हमारा रिस्क हो गया डिफाइंड, रिस्क हो गया मैक्सिमम नौ हज़ार का, और इसमें अगर मार्केट ऊपर जाता है पाँच सौ छः सौ तक जाता है तो इसमें भी हमें दस पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट होगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इसमें भी यूज करना पड़ेगा। एक और ज़बरदस्त स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ पुट सेल करने का। इसमें देखिए पुट सेल कर सकते हैं। पुट सेल देखिए करने के लिए आप कोई भी पुट सेल कर सकते हैं, तो क्योंकि ऊपर जाएगा मार्केट तो वो जीरो होगा, लेकिन हम क्या करेंगे इसमें हेजिंग के साथ थोड़ा सा अग्रेसिव पुट सेलिंग करेंगे, उसके बारे में समझिए। मान लीजिए कि हमारा टारगेट सत्रह हज़ार पाँच सौ छः सौ का है, तो हम सत्रह हज़ार पाँच सौ का जो पुट है ये जो कि तीन सौ सड़सठ में चल रहा है, इसको हम करते हैं सेल। हम करेंगे इसमें एक लोट, एक लोट सेल करने के बाद इसको हम एक लोट मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप इस चीज़ को समझ सकें। आप जब भी करें तो कॉम्बिनेशन में करें, एक लोट के हिसाब से बता रहा हूँ, आप पाँच लोट दस लोट जो भी हैं वो आप सही से करें और जो सिस्टम बता रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग करेंगे तो ज़्यादा ही होगा। और बाकी डिस्क्लेमर ये है कि ये एक एजुकेशनल वीडियो है, कोई भी ट्रेड या इन्वेस्ट लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए। अब हम अगर यहाँ पे देखिए सत्रह हज़ार पाँच सौ का पुट सेल कर दिए तो अब इसमें देखिए हमारा क्या होगा कि ऊपर जाएगा तब तो हमें प्रॉफिट होगा, अच्छा प्रॉफिट होगा। सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर हमें अठारह हज़ार बीस हज़ार तक का भी प्रॉफिट हो सकता है। लेकिन इस चीज़ को समझिए कि नीचे जाएगा तो हमें अनलिमिटेड लॉसेस भी होंगे। तो इसको मैनेज करने के लिए देखिए कहाँ से अनलिमिटेड लॉस स्टार्ट होगा, हम हमारा लॉस हमारा स्टार्ट हो जा रहा है सत्रह हज़ार एक सौ पे। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पाँच हज़ार का रिस्क ले सकते हैं। तो इसमें हम सत्रह हज़ार का पुट को यहाँ पे सत्रह हज़ार पुट को हम बाय करते हैं, क्योंकि सत्रह हज़ार पुट को हम यहाँ पे ऐड करते हैं ये साठ में, इसको हम एक लोट बाय कर लेते हैं। अब देखिए हमारा जो ट्रेड सेटअप बन गया। अब इसमें जो टोटल हमें प्रॉफिट होगा वो पंद्रह हज़ार का मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। जब मार्केट हमारा ऊपर की तरफ आ जाएगा, चार सौ के ऊपर पाँच सौ के आसपास में आ जाएगा, तो पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट एक्सपायरी डेट में होगा। लेकिन इसमें लॉस भी हमारा बढ़ जाएगा, इसमें हमारा लॉस जो है वो दो सौ पॉइंट का हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा ये अग्रेसिव है तो इसमें लॉसेस भी बड़े होंगे, प्रॉफिट भी बड़े होंगे और ये सबको ट्रेल करना होगा। तो बाकी कोई भी अगर मार्केट में अपडेट आता है तो मैं लाइव मार्केट में आपके साथ शेयर करूँगा।